जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार dj sir classes. और हम लोग पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के अंदर। हंटिंग प्रभाव जो होगा आपके पास, हंटिंग प्रभाव, हंटिंग प्रभाव कहते हैं फेज स्विंगिंग प्रभाव, है ना, हंटिंग प्रभाव, या फिर हम क्या बोलेंगे, फेज स्विंगिंग, स्विंगिंग आपके इफेक्ट, फेज स्विंगिंग इफेक्ट, है ना, आपके इफेक्ट। तो अभी फेज स्विंगिंग इफेक्ट और हंटिंग प्रभाव के बारे में बातें करते हैं। लड़का मेरे को जानकारी देना चाहेगा क्या प्रभाव के बारे में और फेज स्विंगिंग प्रभाव के बारे में? हंटिंग प्रभाव कहाँ पैदा होता है, कहाँ आपने देखा था, कहाँ पढ़ा था, कुछ आइडिया वगैरह है? हाँ, यस यस, तो आइडिया दोगे यार, ऐसा थोड़ी होता है। चलो खैर कोई बात नहीं, ये आइडिया नहीं देना चाहते तो। अब देना होता क्या है कि जब हम सिंक्रोनस मशीन पर लोड चेंज करते हैं, है ना, सिंक्रोनस मशीन वही मशीन होती है जिसका रोटर जो है वो केवल और केवल सिंक्रोनस स्पीड पर घूमता है। तो हम ये मान के चलते हैं कि जो रोटर है वो केवल और केवल सिंक्रोनस स्पीड, ना तो इससे कम पर घूमेगा और ना ही इससे ज्यादा पर घूमेगा। एक बड़ा पॉपुलर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि सिंक्रोनस में लोड को बढ़ा दिया जाए तो आप बताओ स्पीड क्या होगी। तो जो लड़का आपके पास क्या है थोड़ा सा कम पड़ता है ना, मतलब वैसे तो पढ़ते सारे बच्चे बराबर है, लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा अगर कम पड़ेगा ना तो उसको इसका उत्तर नहीं आएगा और वो क्या बोलेगा कि लोड बढ़ाया है तो स्पीड हल्का डाउन हो जाएगा। जब ये वाला आपके इंडक्शन मोटर में था ऑप्शन, राइट, है ना, यहाँ पर नहीं होगा, हम कहेंगे गति समान बनी रहे, है ना। और अगर मान लो आपके लोड परिवर्तन के कारण या परिणाम स्वरूप रोटर अपनी सिंक्रोनस स्पीड के इर्द गिर्द कंपन प्रारंभ कर देता है, वापस अपनी आपके सिंक्रोनस स्पीड को रिट्रीव प्राप्त रिट्रीव करने की या प्राप्त करने की कोशिश करता है, इस इस प्रभाव को हम क्या कहते हैं, हंटिंग प्रभाव और फेज स्विंगिंग प्रभाव कहते हैं, है ना, हंटिंग प्रभाव और फेज स्विंगिंग प्रभाव कहते हैं। बात समझ में? हम कहेंगे सिंक्रोनस मोटर में लोड परिवर्तन लोड परिवर्तन के कारण, है ना, लोड चेंज होने के कारण आपके रोटर का सिंक्रोनस गति के इर्द गिर्द कंपन करना हंटिंग प्रभाव या फेज स्विंगिंग प्रभाव कहलाता है, है ना। अभी आपके पास क्या है, ये प्रभाव है, ड्रॉबैक है, स्पीड कांस्टेंट आनी चाहिए थी, नहीं आ रही, है ना, स्पीड में चेंजेस आ रहा है। और क्यों आता है, टॉर्क एंगल बदलने के कारण। कारण पूछेगा भैया क्यों, आप बोलोगे टॉर्क एंगल अल्फा के बदलने के कारण ऐसा होता है हंटिंग प्रभाव। निवारण के लिए क्या करेंगे अपन, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछेगा, क्या बताइए हंटिंग प्रभाव को दूर करने के लिए या ओवरकम करने के लिए क्या कोई अरेंजमेंट किया जाता है मशीन में, तो आप बोलोगे यस, डैम्पर बार का उपयोग।
क्या इस्तेमाल किया जाता है? डैम्पर बार का उपयोग किया जाता है। तो एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये हुआ, क्या बताइए हंटिंग प्रभाव को कम करने का प्रयोग किया जाता है? हम बोलेंगे damper winding. Damper winding is not a damper winding, damper winding is a damper bar, है ना। क्या है आपके पास? डैम्पर बार। आपने कंस्ट्रक्शन देखी होगी, सेलिएंट पोल स्ट्रक्चर देखी कि नहीं देखी आप लोगों ने? तो देखिए ना, ये आपके पास क्या है, तो ये स्ट्रक्चर आपने देखी होगी। अभी इस स्ट्रक्चर के अंदर सपोज मान लो ये इस तरीके, और यहां पर ये चीज देखी कि नहीं देखी, ऐसी होती है, है ना। ये पूरे आपके पास सेलिएंट कंस्ट्रक्शन में ऐसे पूरी की पूरी रॉड इंसर्ट, जैसे मान लो ये रोड है, इस रोड को मैं इसमें अंदर डाल के ठूस दूं, और यही होती है आपके डैम्पर वाइंडिंग। अब बताओ ये वाइंडिंग है या छड़ है? छड़ है ना, ये इसके लिए शब्द इस्तेमाल किया जाता है डैम्पर बार, है ना। और इसे हम क्या कहते हैं आपके, ये डैम्पर बार होती है, डैम्पर बार, या हम इसको कहते हैं डैम्पर वाइंडिंग। यहाँ आपको ये बात समझ में आ गई होगी, है ना। तो अभी हम क्या बात करते हैं, हंटिंग प्रभाव पर बात कर रहे थे। मोटर में लोड परिवर्तन की अवस्था पर रोटर का इर्द गिर्द कंपन करना क्या कहलाता है आपके, हंटिंग प्रभाव या फेज स्विंगिंग प्रभाव कहलाता है। हंटिंग प्रभाव या फेज स्विंगिंग प्रभाव कहलाता है। इसका हिंदी का नाम याद है किसी बच्चे को? तो हिंदी का नाम बताओ यार, हिंदी का नाम नहीं पता। मोटर कर में बताओ ना यार, ऑनलाइन वाले बच्चे बताओ यार, ये तो बहुत बढ़िया जानकार लोग हैं। ऑनलाइन वाले बच्चे बताओ, है ना। सिंक्रोनस मोटर में लोड परिवर्तन की अवस्था, लोड परिवर्तन की अवस्था अवस्था में, है ना, सिंक्रोनस मोटर में लोड परिवर्तन की अवस्था में रोटर का रोटर का के इर्द गिर्द कंपन करना, है ना, रोटर का सिंक्रोनस गति के इर्द गिर्द कंपन करना, है ना, सिंक्रोनस गति के इर्द गिर्द इर्द गिर्द इर्द गिर्द मतलब आसपास, है ना, इर्द गिर्द मतलब आपके पास क्या है, आसपास, लेफ्ट राइट, आसपास लेफ्ट राइट, इर्द गिर्द आसपास कंपन करना। कंपन मतलब ऑसिलेशन, कंपन ऑसिलेशन, है ना, कंपन ऑसिलेशन।
कंपन मतलब आपके पास क्या है, ऑसिलेशन करना, हंटिंग प्रभाव या फेज स्विंगिंग प्रभाव कहलाता है। हंटिंग प्रभाव या फेज स्विंगिंग, फेज स्विंगिंग प्रभाव कहलाता है। हंटिंग प्रभाव या फेज स्विंगिंग प्रभाव, स्विंगिंग इफेक्ट कहलाता कहलाता है ना, फेज स्विंगिंग इफेक्ट कहलाता है। अच्छा देखो, हंटिंग प्रभाव यदि ज्यादा हुआ तो आप बताओ सिंक्रोनिज्म खत्म होगा कि नहीं होगा? होगा। आपको पता है सिंक्रोनिज्म खत्म होना जाएगी, हा? अगर आपके सिंक्रोनिज्म खत्म हुआ तो आपके पास क्या है, मशीन जाएगी। सिंक्रोनिज्म समझते हो ना, समान गति सिंक्रोनिज्म थोड़ी होती है, सिंक्रोनिज्म अलग चीज होती है। सिंक्रोनिज्म बताएगा कोई बच्चा मेरे को? कोई भी लड़का मेरे को सिंक्रोनिज्म बताना चाह रहा हो तो बताओ यार। आप देखो, जब मैं आपको बोलने के लिए बोलता हूँ ना तब खुल के बोला करो, तो पता है वो चांस नहीं देते। कितने का चांस? जब मैं आपको चांस देता हूँ ना तो पूरा टाइम यूज किया करो, अपना पूरा समय आपके जो चांस है उसको यूटिलाइज किया करो। अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि सिंक्रोनिज्म is what, synchronism के बारे में आपने मुझे बताना पड़ेगा। अब ये नहीं कह सकते कि जो स्थिर गति होती है उसे सिंक्रोनिज्म कहते हैं, ये बहुत गलत बात होती है, है ना, ऐसी बातें मत किया करो। सिंक्रोनस स्पीड की गति को सिंक्रोनिज्म कहते हैं, ये बहुत गलत बात है। चलो मैं तुम्हें सिंक्रोनिज्म का मतलब समझाता हूँ। अभी क्रिकेट विकेट देखते हो नहीं देखते? देखते हो। हम लोग जब पहले क्रिकेट देखते थे ना, तब इंडिया टीम पता क्या करती थी, बॉल जैसी जाती थी है ना, तो शॉट लगा, शॉट लगते थे देखना क्या होता है, ऐसे पहले बड़ी बड़ी टोपी पहनने का था, ऐसे बड़ी बड़ी टोपी पहन के खेलते थे लोग, है ना। और अच्छा फिर आगे वाला क्या करता था, ऐसे करके इशारा करते थे वो लोग, है ना। और फिर एक फील्डर उसके पीछे भग रहा होता था और बाकी लोग ऐसे खड़े होकर इंतजार करते थे कि बॉल आएगी अभी, है ना। क्योंकि यार जेंटलमैन का गेम था, है ना, मजदूर लोगों का गेम थोड़ी था, जेंटलमैन टाइप के लोग थे, है ना। तो जिससे बॉल उधर गई तो सारे उधर की तरफ हाथ दिखाएंगे और नॉर्मल नजारा हुआ करता था ये। अभी ये नजारे देखने को नहीं मिलते। अभी देखना क्या होता है कि जैसी आपकी क्या बॉल जिस डायरेक्शन में गई उस बॉल के साथ तीन फील्डर भगते हैं, है ना, उस बॉल के साथ तीन फील्डर भगते हैं। अब आप देखना तीनों जो है भगते हैं, तीनों के बराबर स्टेमिना है, तीनों एज ग्रुप में समान है, चाहे तो वो तीनों बॉल के पीछे ऐसे भग सकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं भगते। अब देखना आपके पास कैसे भग रहे हैं, जैसे सपोज मान लो ये बाउंड्री लाइन है आपकी, ये बाउंड्री लाइन है और बॉल यहां से आपके पास क्या है, बॉल यहां से चल रही है, तो एक तो जैसे इसके पीछे लगा हुआ है, एक यहां से भग के आ रहा है और एक इसके पीछे चल रहा है।
है ना। इसको पता है कि ये आगे भग रहा है, लेकिन फिर भी इसके पीछे भग रहा है, और भगने में भी इससे आगे निकल सकता है चाहे तो ये, लेकिन इससे आगे नहीं निकल रहा, है ना। ये बेसिकली एक दूसरे से सिंक्रोनाइज, तीनों फील्डर तीनों फील्डर जो है वो बॉल के साथ सिंक्रोनाइज है, और इनकी ट्रेनिंग में इन्हें ये सिंक्रोनाइज सिखाया गया है। तो बता बेटा, अगर तीनों एक का भी कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेट खराब हुआ ना, ये बॉल बाउंड्री के पार जाएगी और चार रन चल जाएगी, है ना। अब देखो ये जो आगे भग रहा है ना, अगर पकड़ाई में आ गई बॉल तो पकड़ के थ्रो करेगा ही करेगा, है ना। अच्छा यहाँ जो आपके शॉट लगा था ना, यहाँ से भी एक बंदे ने डिस्टेंस कवर करके मिड पे आ गया। पता है क्यों आया? अगर थ्रो सही नहीं गया तो बीच में से बॉल कवर करूंगा और थ्रो को क्या करूंगा, अपनी जगह पे पहुंचाऊंगा, है ना। रन आउट के चांसेस बन गए तो ये यहाँ पे पड़ा हुआ है। अब देखना, अगर ये बॉल पकड़ाई में आ गई तो थ्रो करेगा, लेकिन अगर बॉल पकड़ाई में नहीं गई और इमरजेंसी में आ गई बिल्कुल लाइन पर, तो पता है ये क्या करने वाला है, ये स्लाइड करेगा और स्लाइड करके बॉल को सहला के हवा में डाल देगा। अब वो जो पीछे भग के आ रहा है ना, उसको पता है क्या करना है कि अगर इसने स्लाइड किया ना तो बॉल पक्की बात है हवा में आएगी, और हवा में आएगी ना तो मुझे बाउंड्री लाइन क्रॉस नहीं करनी है, मेरे को मेरी स्पीड ऐसी रखनी है कि बाउंड्री लाइन की इधर ही रहूं, है ना। जो हवा में बॉल आएगी उसको पकड़ के उसको थ्रो करना है, है ना। ये बीच वाले बंदे के दिमाग में अलग ही खिचड़ी पक रही है कि हाँ <laughs> मैं तो अभी इसको मैं पड़ा हूँ बीच में, उधर कीपर बैठा हुआ तैयार, बॉलर भी उसके जस्ट पीछे कि अगर बॉल इस कीपर से छूट गई तो मैं पकड़ूंगा। सब एक दूसरे से सिंक्रोनाइज। अभी वरना तुम अभी गली के लोग खेलते, बॉल कितनी बार गोले से बाहर चल जाती है, क्यों जाती है? क्योंकि वो सिंक्रोनाइज नहीं है, वो ट्यून नहीं किए गए हैं एक दूसरे से, है ना। अभी लड़ लड़ कर आए थे और क्रिकेट खेल रहे हैं। <laughs> कीपर कीपर के पकड़ में बॉल नहीं है ना, तो सीधे बॉल बाउंड्री के पार जाती है, तो रन काटे वो अलग, चार रन मिल गए वो अलग, है ना। तो आपके पास अभी सिंक्रोनिज्म का मतलब आपको समझ में आ रहा होगा। एक एग्जांपल और देता हूँ, सिंक्रोनिज्म आपको समझ में आएगा। आपने देखा होगा उस सर्कस के अंदर जो होता है ना, ऐसे बॉल उछालता है, है ना, ऐसे बॉल उछालता है, तो वो एक साथ दो, तीन, चार, छह, है ना, ऐसे बॉल उछालता है, है ना। कितना बढ़िया कैच पकड़ सकता है ना, तो भारतीय टीम में शामिल कर लेना चाहिए, वो तो बहुत बढ़िया कैच पकड़ेगा, है ना। जो आदमी छह बॉल से कैच पकड़ रहा है, है ना, एक बॉल नहीं पकड़ पाएगा क्या? पकड़ सकता है ना आराम से, लेकिन वो इतना अच्छा कैच नहीं कर सकता जितना वो खिलाड़ी कर सकता है, है ना। बेसिकली उसने छह बॉल के साथ सिंक्रोनाइज, और वो बॉल सब सीक्वेंस में चल रही है, है ना। अब आप चुपचाप क्या करो, इतना अच्छा कैच करता है ना, आप चुपचाप में ऊपर की तरफ जाओ, जैसी एक बॉल आए ना उसको पकड़ के गायब कर दो। जैसी आपने एक बॉल गायब करी, सारी बॉल नीचे हो जाएगी। <laughs> हाथ में कुछ ही बॉल पकड़ाई में आएगी, सारी बॉल नीचे। कारण क्या कि उसका जो सिंक्रोनिज्म था ना, वो सिंक्रोनिज्म खत्म, जिस सिंक्रोनिज्म में वो था वो सिंक्रोनिज्म खत्म, और खत्म होते थे बॉल सारी की सारी नीचे। मीन्स वो अच्छा कैच नहीं कर रहा था, बॉलों के साथ अच्छा सिंक्रोनाइजेशन कर रखा था।
जो आपको नजर क्या आ रहा था, एक अच्छे कैच के रूप में नजर आ रहा था, तो अच्छा कैच नहीं है ना। बात समझ में आ गई। तो सिंक्रोनिज्म बेसिकली क्या है, एक प्रकार की मैग्नेटिक लॉकिंग है। क्या है, एक प्रकार की मैग्नेटिक लॉकिंग है, है ना। और उस मैग्नेटिक लॉकिंग के अंदर हमेशा एक प्रकार की ही लॉकिंग होती है, है ना। तो उससे आपके जो रोटर पर का लगता है वो भी एक जैसा ही लगता है, और मशीन बार बार आपके पास क्या एक ही स्पीड से आगे बढ़ती है और आपको एक यूनिफॉर्म स्पीड देखने को मिलती है, जिसे आप कहते हो सिंक्रोनस स्पीड। क्या कहते हो आप उसे? स्पीड। जब आपसे कोई पूछे सिंक्रोनिज्म बेसिकली होता क्या है, फिर क्या बोलोगे कि रोटर का स्टेटर टीथ के साथ मैग्नेटिक, रोटर टीथ का स्टेटर टीथ के साथ मैग्नेटिकली लॉक हो जाना क्या कहलाता है? सिंक्रोनिज्म। क्या कहलाता है? सिंक्रोनिज्म कहलाता है, है ना। दोबारा बोल रहा हूं कि रोटर टीथ का स्टेटर टीथ के साथ मैग्नेटिकली लॉक हो जाना सिंक्रोनिज्म कहलाता है। और जब कोई मशीन सिंक्रोनिज्म प्राप्त कर लेती है वह केवल आपके सिंक्रोनस स्पीड पे घूमती है, ना तो इससे कम पर घूमेगी और ना ही इससे अधिक पर घूमेगी। बात समझ में आ गई? अभी आपके सिंक्रोनिज्म क्या होता है, क्या बोलोगे सिंक्रोनिज्म क्या होता है? जरा जोर से बुलंद आवाज में बोल के बताओ। शाबाश। हाँ, बोले रोटर टीथ का स्टेटर टीथ के साथ मैग्नेटिकली लॉक हो जाना सिंक्रोनिज्म है। और ये लॉकिंग सर बार बार चलती रहती है, और किस स्पीड पे चलती है? बोले अपनी फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग चलती है, है ना। तो वो आपके रोटर बार बार एक ही झटके खाता है, है ना। अब ये दो चुंबक है, दो चुंबक से आपने क्या है कील बीस नंबर की कील चिपकाना हो, तो एक दो तीन सेम डिस्टेंस पे, तो जो कीलें होगी वो एक ही स्पीड से उसकी तरफ आएगी ना। कभी थोड़ी कि एक धीरे धीरे आ रही है, है ना, एक थोड़ी फास्ट आ रही है, एक आई नहीं रही, रुकी हुई है, <laughs> मैं नहीं आ रही, है ना। ऐसा नहीं होता, सारी एक साथ जाके खटका मारती है। इसका मतलब वो एक ही तरीके से आपके क्या है लॉक होती है। बेसिकली सिंक्रोनिज्म एक प्रकार का मैग्नेटिक लॉकिंग भी है ना, ध्यान रखने वाली। तो हम क्या बोल सकते हैं कि यह प्रभाव जो है, दूसरा पॉइंट लिख रहा हूं मैं यहाँ पर, पहला मैंने डेफिनेशन है कि आपके पास क्या है स्विंगिंग इफेक्ट कहलाता है। यह टॉर्क एंगल, यह टॉर्क एंगल बदलने बदलने के कारण उत्पन्न होता है, उत्पन्न होता है। टॉर्क एंगल, टॉर्क एंगल को अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं। ये आपके टॉर्क एंगल, टॉर्क एंगल आपके पास क्या अल्फा, यह टॉर्क एंगल अल्फा है ना, अल्फा बदलने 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 के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है ना। अभी हम निवारण की बात कर लेते हैं यार यहाँ फटाफट, है ना। निवारण की बात करें तो निवारण क्या हो जाएगा बोलो? निवारण, निवारण में हम क्या बोलेंगे, डैम्पर बार या डैम्पर वाइंडिंग का उपयोग करके, दोनों एक ही चीज है, है ना, कंफ्यूज नहीं होना, है ना। डैम्पर बार, डैम्पर बार, ठीक है ना, स्लैश डैम्पर वाइंडिंग, वाइंडिंग का उपयोग उपयोग करके कस करके आपके पास क्या है, आ, जो हंटिंग प्रभाव है, है ना, करके लिख दो यार, ज्यादा बड़ा करने की जरूरत करके लिख दो। डैम्पर बार या डैम्पर वाइंडिंग का उपयोग करके आप हंटिंग प्रभाव या फेज स्विंग प्रभाव को आपके समाप्त कर, कम कर दो, वो ऑसिलेशन जो है ना उसे आप खत्म कर। क्लियर? आई होप आज की क्लास आपको समझ नहीं होगी। और अगर आप इस क्लास में अभी तक बने हुए हैं मतलब ये क्लास आपको अच्छी लगी। अगर ये क्लास अच्छी लग रही है ना तो दिल की बात लाइक के जरिए हम तक, और कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट भी ड्रॉप कीजिए। आपका एक सिंगल कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करेगा, मुझे बहुत ऊर्जा से भर देता है, है ना, और आपके साथ और ज्यादा काम करने आपके क्या करता है, मेरे को प्रेरणा देता है। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें जो है वो हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक आप लोग भी अपना ख्याल रखिए, पढ़िए और याद जरूर। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।